वंदे Purushottam. आलोचना प्रसंग प्रथम खंड से 23 नवंबर सन 1941 की श्री श्री THAKUR ji से वार्तालाप। अति प्रत्यूष में श्री श्री ठाकुर सोकर अभी उठे हैं और तासु में बिछावन पर बैठे तंबाकू पी रहे हैं। अंधियाली छाई है। बांसों के झुरमुट से दो चार पक्षियाँ सभी को उठाने के लिए भोर का जागरणी गीत गा रहे हैं। आश्रम प्रांगण में कुछ कुत्ते निश्चिंत हो सोए हुए हैं और सामने वाले विशाल बालू के मैदान में निस्तब्धता विराज रही है। इसी समय विमलदा मुखोपाध्याय, इंदुदा विश्वास, पंचानंदा सरकार, प्रफुल्ल आदि तासु में आकर जमीन पर बैठ गए। सभी बैठे उन्हें निहार रहे हैं। उनकी स्मृति गंभीर अपूर्व दिव्य कांति की स्नेह, करुणा, प्रेम समुज्ज्वल उसी निखर आनंद विग्रह को निहारते निहारते सभी का मन एक अपार्थिवी भाववश से भरपूर हो उठा है। इस प्रकार कुछ समय मौन में बीता। उसके बाद शिक्षा के विषय में आलोचना आरंभ हुई। प्रफुल्लदा बोले, छात्र जीवन में जिन पुस्तकों को हम लोगों के ऊपर लादा जाता है, उन्हें पढ़ने की भी आवश्यकता है। इस बात को हम नहीं समझ पाते हैं, इसीलिए उन्हें पढ़ने में अच्छा नहीं लगता। उसका उपाय क्या है? श्री श्री THAKUR ji बोले, यदि खेल कूद या कर्मों के माध्यम से शिक्षा दी जाए तो ऐसा नहीं होगा। पाठ्य विषयों को उपयोगी बनाकर नाना तरह के खेल कूद और जीवन चलन के हित में आवश्यकीय कार्यों की उत्पत्ति करनी होगी। जैसे बच्चों को लेकर तुमने एक गाड़ी निर्माण की और कहा, सीटी देने और नीला झंडा दिखाने पर गाड़ी स्टार्ट करोगे। ऐसे खेल के माध्यम से वह अज्ञात भाव से बहुत कुछ सीख जाएगा। इसके साथ साथ इस प्रकार इंगित करना चाहिए जिससे उसकी अनुसंधित्सु उद्भावनी बुद्धि सजग और दक्ष हो जाए। तभी वह किसी चीज के निर्माण काल में उसकी तरकीब को जानने के लिए आवश्यकता अनुसार पुस्तकों को भी देखेगा और उनके बहुत से सिद्धांतों को व्यवहार में प्रयोग करेगा। याद रखने के लिए उसे कोई कसरत करनी नहीं पड़ेगी। उसने कब क्या सीखा यह उसे स्वयं को भी पता नहीं चलेगा। लड़के उपन्यास पढ़ते हैं, उसकी एक बात को भी नहीं भुलाते हैं, पर बैटल ऑफ ट्रैफलगर ट्रफलगर का युद्ध, ट्रफलगर की एक बात भी याद नहीं रहती है। उसका अर्थ क्या है? उसका अर्थ है इंटरेस्ट, रुचि की कमी। इंटरेस्ट अवेकन, अनुराग पैदा करना ही शिक्षा का प्रधान कार्य है और वह एक खास आर्ट, कला है। शिक्षक का चाल चलन, भाव भंगिमा, बातचीत खूब मनोज्ञ और हृदयग्राही होना चाहिए। अपनी बातों के ज़रिए ही वे एक चित्र आंक देंगे, विषय को वास्तव और जीवंत बना देंगे और उन्हें नित्य नवीन नाना तरह की एक्टिविटी, कर्म और गेम, क्रीड़ा का इन्वेंट, उद्भावन करना चाहिए। उस समय छात्रों पर भी एक नशा चढ़ जाता है। कहने का सार यह है, प्रैक्टिकल व्यवहारिक कार्य के आधार पर ही सारी थ्योरेटिकल सैद्धांतिक पढ़ाई होगी। ऐसी शिक्षा देने से खूब कम ही लड़के असफल हो सकते हैं। यदि छात्र असफल होते हैं तो उसके लिए शिक्षक ही प्रधानतः उत्तरदायी होते हैं। एक लड़का समर्थ नहीं हो पाता है, उसका अर्थ है कि उसके इंटरेस्ट, रुचि के द्वार से मैं प्रवेश नहीं कर पाया हूँ। फ़ील्ड वर्क, कर्म क्षेत्र में सब कुछ पर ध्यान रखकर प्रत्येक के विशिष्ट इंटरेस्ट, अनुराग के विषय को जानना चाहिए। कौन क्या करता है, कैसी कहानी सुनना पसंद करता है, इन बातों को देखना चाहिए। उसके माध्यम से ही अग्रसर होना चाहिए, तभी कोई समर्थ हो सकता है। गेस्ट हाउस में किसी भाई को अनेक बार दस्त हो चुके हैं। इस बात को सुनते ही श्री श्री ठाकुर ने प्यारे दा को शीघ्र ही वहाँ भेज दिया। पंचानंद दा ने पहले के प्रसंग में प्रश्न किया तो क्या मेरिट मेधा का कोई प्रश्न नहीं है? श्री श्री THAKUR ji बोले, मेरिट मेधा आदि सब कुछ माँ और शिक्षक के प्रति लड़कों की लगन पर ही निर्भर करती है। ओरिजिनल मूल लगन को ही क्रमोन्नति कर देना चाहिए। वह भी किंतु बहुत कुछ शिक्षक के सक्रिय इष्टानुराग पर ही निर्भर करता है। यह भी सत्य है कि माँ बाप में भी यह गुण रहना चाहिए, किंतु यदि वे आदर्शवान नहीं भी हों और शिक्षक आदर्शवान हों तो बच्चों के चरित्र को बहुत अंशों में आदर्शानुग बना सकते हैं। आचार्य प्रतिनिधि जैसे छात्रों से कह सकते हैं, तुम लोगों को पंचानंदा कितना प्यार करते हैं, किस प्रकार तुम लोगों से मिलते जुलते हैं। जब पढ़ाते हैं तो ऐसा मालूम पड़ता है मानो उनके उस काले चमड़े से ज्योति निकल रही हो। मैं सोचता हूँ कि कैसे वह उस प्रकार पढ़ाते हैं। मनुष्य हैं या देवता? मैं तो एक बूढ़ा व्यक्ति हूँ, मेरी भी इच्छा होती है कि तुम लोगों के साथ एक बेंच पर बैठ जाऊँ।
मास्टर साहब तुम लोगों के लिए कितना करते हैं, तुम लोग उनको प्रतिदिन कुछ देकर ही खाओ। श्रेय को देने का ऑटो इनिशिएटिव अर्ज़, स्वतः स्वेच्छ आग्रह को बढ़ाना श्रद्धा को पुष्ट कर देने का एक वास्तविक पथ है। चाहे जो हो, जब छात्र कोई वस्तु शिक्षक को देने आए तो वे कह सकते हैं, जिस प्रकार मुझे कुछ देने की तुम्हारी इच्छा होती है, उसी प्रकार मेरे भी ऐसे एक व्यक्ति हैं जिन्हें कुछ दिए बिना मुझे भी अच्छा नहीं लगता। चलो हम लोग ठाकुर को कुछ दे आए। छात्र कह सकते हैं, आप कुछ रख लें। उस समय शिक्षक कह सकते हैं, नहीं, चलो, उनको खिलाने पर मुझे तृप्ति मिलती है। तुम्हारे प्रेम का दान उनकी सेवा में लग जाए तो तुम भी सार्थक होगे और मैं भी सार्थक होऊँगा, और वही मेरी परम प्राप्ति है। उसी रास्ते से हम चलें। आचार्य प्रतिनिधि को कुछ देकर आए। उस समय बच्चों का कैसा आग्रह होगा, तभी ठाकुर की दिशा में उसकी दृष्टि गई। उसके अलावा शिक्षकगण एक दूसरे की प्रशंसा करेंगे। हर व्यक्ति हर के प्रति ही श्रद्धा बढ़ाने की चेष्टा करेंगे। छात्रों के प्रति शिक्षकों का होमली इंटीमेट लविंग एटीट्यूड सहज अंतरंग प्रीतिमय भाव होगा। फिर भी ऑनरेबल डिस्टेंस संभ्रात्मक व्यवधान बना रहेगा। स्वयं पालन न करके उपदेश देने में ही सबसे अधिक क्षति होती है। उससे छात्रों को अश्रद्धापूर्ण समालोचना करने का मौका मिलता है। अपने आचरण के द्वारा सहज कल्याण कर अभ्यास व्यवहार झोंक को व्यवहार में लाने पर ही काम बन जाता है। उसके लिए शिक्षकों को प्रथमतः आचारवान, चरित्रवान होना चाहिए। उनके जीवन चरित्र एवं आचरण में जो जीवंत तथा प्रकट होकर रहेंगे, वे ही छात्रों में अज्ञात भाव से संचारित होते रहेंगे और उनके भविष्य जीवन को प्रभावित कर उनकी उन्नति अवनति के नियामक बनेंगे। राष्ट्र भी उस पथ पर चलेगा। इसलिए सोच कर देखो, शिक्षकों का दायित्व कितना है। आलोचना प्रसंग प्रथम खंड पेज संख्या एक सौ चौवालीस, एक सौ पैंतालीस और एक सौ छियालीस से। जय गुरु।